कहते हैं बॉल्वूर्ड की एक आक्टरस दूसरी आक्टरस की तारीफ नहीं कर सकती लेकिन यहां माज रही दूसरा है इन दिनों देसी गर्ल प्रेंग का चोपरा सनी लियोनी की तारीफ करती नहीं थकती दरसल सनी लियोनी ने काम ही ऐसा किया है कि कोई उनकी बिना तारीफ करे रही नहीं सकता सनी की तारीफ की पीछी की कहानी यह है कि इन दिनों ये खूबसूरत बला धूमरपान ना करने की सला देती नजर आ रही है सनी लियोनी को ये खयाल अचानक नहीं आया बलकि सनी लियोनी ने एक शॉर्ट फिल्म की है जिसमें वो धूम पान ना करने की संदेश देती है सनी लियोनी की ये शॉर्ट फिल्म 11 मिनट की है इसमें एक ऐसे वेक्ति की इच्छा के बारे में बताया गया है जिसके जिंदिगी के कुछ ही पर बचे है इसमें उसके जिंदिगी के आखरी के 11 मिंट को दिखा गया है इस शॉर्ट फिल्म में सनी लियोनी के अलावा अलोकनात और दीपक डोब्रियाल भी है प्रेंका चोप्रा ने सनी लियोनी के धूमपान विरोधी शॉर्ट फिल्म की सरहना करते हुए कहा कि उन्हें ये फिल्म बेहत पसंद आई प्रेंका ने ट्वीटे पर सनी लियोनी के इस फिल्म की सरहना की वहीं सनी लियोनी ने भी बाजीराव मस्तानी की अदाकारी का शुक्री अदा करते हुए इस फिल्म का संदे लोगों तक पहुचाने की उमीद जदाई यू तो सनी लियोनी अक्सर क्रिटिक्स के निशाने पर रहती हैं लेकिन इस फिल्म के बाद क्रिटिक्स के साथ साथ उनके अगेंस बोलने वाले ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि सनी सीरियस मूवी ही नहीं बलकि मैसेश फूर रोल वाली मूवी भी कर सकती है। ऐसे में सनी के लिए प्रेंका की तारिफ काफी मानने तर रखती है क्योंकि प्रेंका चोप्र ना सेवे एक बहतरीन आक्टर्स हैं बलकि कई फिल्मों में दमदार रोल कर अपने अदा का लोहा मनवा चुकी है। खैर सनी के बारे में कोई कुछ भी कहे। लेकिन सच तो यही है कि सनी लियोनी ने इस फिल्म के जरीए देश और समाच को एक हेल्दी मेसेज देनी की कोशिश की है। क्या पता सनी लियोनी की इस कोशिश से उनके दिवाने और चाहने वाला हमेशा के लिए धूम उर्पान से तौबा कर ले।